अस्सलाम वालेकुम आज हमारा जनरल साइंस का सेकंड लेक्चर है। प्रीवियस लेक्चर में हमने ह्यूमन बॉडी और उसके डिफरेंट पार्ट्स को शॉर्ट फॉर्म में डिस्कस किया था। आज हम ह्यूमन बॉडी के दो पार्ट्स को डिटेल में डिस्कस करेंगे, बोन्स एंड मसल्स। हमारी ह्यूमन बॉडी में 206 बोन्स प्रेजेंट होती हैं। वो सब बोन्स आपस में ज्वाइंट होती हैं। जब वो ज्वाइंट होकर एक स्ट्रक्चर बनाती हैं, उस स्ट्रक्चर को हम कहते हैं स्केलेटन। जैसे कि आप लोग इस डायग्राम में देख सकते हैं कि ये आपके पास डिफरेंट बोन्स जो हैं वो आपस में जॉइंट होकर इन्होंने क्या बनाया हुआ है, एक स्ट्रक्चर बनाया हुआ है, जिस स्ट्रक्चर को हम लोग कहते हैं ह्यूमन स्केलेटन। अच्छा, अब स्केलेटन का हमारी बॉडी के अंदर फंक्शन क्या है? उसका दो फंक्शन है। फर्स्ट ऑफ ऑल वो हमारी बॉडी को शेप देती है। सेकंड स्केलेटन जो है वो हमारे जितने भी इनर ऑर्गन्स होते हैं, जैसे हमने प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस किया था, ब्रेन, लंग्स, हार्ट, ये हमारे इनर ऑर्गन्स हैं। इन ऑर्गन्स को जो है वो प्रोटेक्शन देने के लिए स्केलेटन जो है वो इस्तेमाल होता है। अब फॉर एग्जांपल हम हम दो बोन्स के बारे में डिस्कस करते हैं कि उनका हमारी बॉडी में क्या फंक्शन है। स्कल स्कल जो है वो हमारे हेड के अंदर जितनी भी बोन्स होती हैं उनको हम स्कल कहते हैं, ठीक है। अब स्कल का क्या काम है? हमारे ब्रेन को प्रोटेक्ट करना। और जो रिब केज हैं ये हमारे चेस्ट के अंदर जितनी भी बोन्स चेस्ट में होती हैं उनको हम लोगों ने कलेक्टिवली नाम दे दिया है रिब केज का, ठीक है। रिब केज जो है वो हमारे लंग्स और हार्ट को जो है वो प्रोटेक्ट करती हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास मसल्स। हमारी बॉडी के अंदर मोर देन 600 मसल्स मौजूद होते हैं, ठीक है। अब मसल्स का अब जितने भी ऑर्गन होंगे उनका कोई ना कोई फंक्शन, स्पेसिफिक फंक्शन है। ये मैंने लास्ट लेक्चर जो था उसमें भी बताया था कि हमारी हर जो बॉडी ऑर्गन है उसका कोई ना कोई स्पेसिफिक फंक्शन है। अब मसल्स का हमारी बॉडी में क्या फंक्शन है, उसके बहुत सारे फंक्शन हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें वो मूव करने में मदद करती हैं। अब मसल जो हैं वो बोन्स के साथ जो हैं वो प्रेजेंट होती हैं। कोई भी बोन होगी उसके इर्द गिर्द जितना भी आपके पास स्किन होगी उसमें आपके पास मसल्स मौजूद होंगे। अब मसल्स जो हैं वो हमें मूव करने में मदद करते हैं। इसके अलावा डिफरेंट ऑर्गन्स जो होते हैं उनको फंक्शन परफॉर्म करने में हेल्प करते हैं। जैसे हमारी फूड जब हमने डाइजेस्ट करनी होती है तब स्टमक में जो मसल्स मौजूद होते हैं वो हम हेल्प करते हैं ब्लड को फ्लो करने में, और जब हम रिस्पायरेशन का प्रोसेस कर रहे होते हैं तो लंग्स को परफॉर्म करने के लिए जो है वो मसल्स जो है वो हेल्प करते हैं। अब मसल जो है वो हमारे पास टफ और इलास्टिक टिश्यू से मिलकर बने हुए होते हैं। टफ जो है वो हमारे पास स्ट्रॉन्ग के लिए यूज़ हम कर सकते हैं, टफ का मतलब। और जो इलास्टिक टिश्यूज़ का मतलब है कि आपके पास, यानी कि इलास्टिक का मतलब ये है कि वो शॉर्ट भी हो सकते हैं और वो लॉन्ग भी हो सकते हैं। यानी कि मूवमेंट करने के लिए जो आपके पास मसल्स के टिश्यूज़ हैं वो शॉर्ट भी होते हैं और लॉन्ग भी होते हैं। तो when muscles contract contract it become short and it causes movement. कि आपके पास क्या है कि जब मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होते हैं यानी कि सुकड़ते हैं, कॉन्ट्रैक्ट का मतलब है सुकड़ना। जब आपके पास मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होते हैं तो वो क्या हो जाते हैं, शॉर्ट हो जाते हैं और जिसकी वजह से आपके पास क्या है, मूवमेंट जो है वो कॉज होती है, आप मूवमेंट मसल्स की मदद से कर सकते हैं। तो हम कलेक्टिवली कह सकते हैं कि हम बोन्स एंड मसल्स जो हैं वो एक दूसरे के साथ लिंक्ड होते हैं और दोनों मिलकर जो है वो हमें मूव करने में, हमारी शेप और हमें प्रोटेक्शन देने में मदद करते हैं।